बड़ी खबर आई गाजा में चल रही भयंकर जंग से जुड़ी इसरेल पर बढ़ तेज स्थीस फायर के दबाओ के बीच गाजा में जंग तेज हो गई इसरेल ने उतरी और दक्षनी गाजा दोनों जगा पूरी ताकत से लड़ना शुरू कर दिया जबकि इसरेल के सैनिकों के हाथों तीन इसरेली शरनाथियों की मौत के बाद उस पर दबाओ बढ़ गया इसरेल से तुरंट जंग रोकने की मांग की गई लेकिन इसरेल ने इस दबाओ के जबाओ में गाजा में जंग तेज कर दी और उत्री और दक्षणी घाजा में पूरे दम से लडने लगा इसरेल ने दुनिया को बता दिया कि वो किसी दबाओ में नहीं आएगा और ये बात साबित करने के लिए इसरेल ने घाजा में जंग का एक और वीडियो जारी कर दिया ये वीडियो देखकर लगने लगा कि घाजा में इस्रेल की सैनिक नहीं रुकने वाले क्योंकि वो टारगेट पहचान कर हमास लडाकों का इंकाउंटर कर रही है वीडियो में नजर आया कि इस्रेल ने एक खास इलाके में आपरेशन किया उसके सैनिक खत्रे को सूंगते हुए आगे बढ़े और जैसे ही उन्हें दुश्मन के नजदीक आने की भनक लगी फारिंग शुरू हो गई इस्रेल के सैनिकों ने एक मकान को टारगेट किया और अंदर घुसने से पहले दर्वाजे पर गोली चलाकर चेक किया कि अंदर कितना बड़ा खत्रा है जबरदस्त फारिंग के बाद इस्रेल के सैनिक अंदर दाकिल हुए और फिर इतनी जबरदस्त मुटभेड हुई कि पूरा इलाका दमाके और गोलियों की तर्टड़ा हक से गूझ उठा ये भैंकर मुटभेड ऐसे समय में हुई जब इस्रेल पर जंग रोकने का दबाव बन रहा है लेकिन इस्रेल ने जंग रोकी नहीं उल्टा तेज कर दी वो अब हमास लडाकों से आमने सामने की लडाई लड़ रहा है ये वीडियो इसीका स्बूत है क्योंकि वीडियो में साफ साफ नजर आया कि मकान में घुसते ही इसरेल के सैनिकू को पता चल गया कि हमास लडाके कहां छिपे हैं और इसलिए वो उन्हें देखते ही पीछे की और भागे लेकिन भागते भागते उन्होंने उस कमरे में बम फिक दिया जहां उन्होंने हमास लडाके को देखा था इस मकान में इसरेल के सैनिकों ने एक के बादे कई बंप फोड़े पहली मंजल पर अपना काम करने के बाद ये सैनिक सीडियों से उपर की तरफ बढ़े और हमास लड़ाकों की तलाश की इस काम में इसरेल के सैनिकों ने ड्रोन का भी इस्तमाल किया उन्होंने जिस इमारत में ओपरेशन किया, वहीं की एक खिड़के से ड्रोन छोड़ दिया और ये ड्रोन जैसे ही वहां से निकला, इस्रेल के सैनिक दबे पाउं से उसके पीछे पीछे आगे बढ़ने लगे यानि उपर से ड्रोन ने इस्रेल के सैनिकू को दिशा दिखाई और नीचे इस्रेल के सैनिकू ने अपने कदम बढ़ाए और दबे पाउं से टार्गेट की ओर बढ़ने लगे बीच बीच में ये गोलियां भी चलाते रहे ड्रोन का पीछा करते करते ये सैनेक अपने लक्ष तक पहुँच गए और फिर शुरू हुई ऐसी मुटभेड कि केवल गोलियों और धमागू की आवाज ही सुनाई दी आरपार की इस लडाई में दूसरी तरफ से भी जबरदस्त जबाब दिया गया क्योंकि वीडियो में नजर आया कि इसरेल के सैनेक एक इमारत से निशाना साध रहे थे और दूसरी तरफ से भी गोलियां चल रही थी इसरेल ने पूरे गाजा में ऐसी ही भयंकर लडाई छेड रखी है जबकि गाजा में घुसने से पहले इसरेल की सेना ने कहा था कि वो केवल उतरी गाजा में जंग लड़ेगा लेकिन हमास के लादेन की तलाश ने इसरेल की सेना को उतरी गाजा से दक्षणी गाजा पहुंचा दिया और जंग की शुरुबाती दौर में इस्रेल के हमलू से सुरक्षित लग रहे दक्षणी घाजा में हाहाकार मच गया खान यूनिस इलाके की तो सूरत ही बदसूरत हो गए क्योंकि वहाँ जबरदस्त लड़ाई चल रही है इसका एक और वीडियो इस्रेल ने फिर जारी किया ये वीडियो एक ऐसी इमारत का है जहां जमीन के उपर ही नहीं जमीन के नीचे भी हमास का ठिकाना है या यू कहें कि जमीन के उपर E2 का मकान है और नीचे सुरंग और इस्रेल के सैनिकु ने सुरंग का एंट्री पॉइंट धून निकाला और बंदूग की नोक उस ओर कर दी। इससे पहले उन्होंने मकान के अंदर खुब गोलियां चलाई। इस्रेल के सैनिक चिपते चुपाते खंड हैर में बदल चुकी इस इमारत तक पहुँचे और अंदर घुसने से पहले गोला बारी की। दक्षणी गाजा के खान यूनिस इलाके में इस्रेल हमास लडाकों का इंकाउंटर कर रहा है। क्योंकि उसका कहना है कि हमास लडाके चनल में चिपे हैं और वो उन्हें वहाँ से निकाल कर मौत के घाट उतार रहे हैं। इस काम में इस्रेल यहां लोम और गोलानी ब्रिगेट जुटी है। इसके अलावा इस्रेल की कई और टुकडियां हमास लडाकों का इंकाउंटर कर रही है। खान यूनिस इलाके में हुई यह मुटभेड लंबी चली। इतनी लंबी कि लड़ते लड़ते शाम हो गई। और आखिरकार इस्रेल के सेनिकों ने इस सिमारत को जला कर स्वाहा कर डाला।